Delhi subordinate services selection board ने निकाल दी है अपनी बहुत सारी vacancy और पांच बातें बताऊंगी इस पोस्ट के बारे में, इन वैकेंसीज के बारे में। बट उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि Official notification में खुद से जाके ज़रूर चेक करें प्रोफाइल के बारे में, वैकेंसीज, पोस्ट, सैलरी और एवरीथिंग, राइट। किसी का भी वीडियो, मेरा या किसी का भी वीडियो देख के डायरेक्ट कभी भी किसी भी vacancy के लिए अप्लाई ना करें, अपने आप सारी टर्म्स एंड कंडीशन ज़रूर रीड करें। ओके, सो पांच बातों में सबसे पहली बात वो है 1809 पोस्ट आई हैं इसमें और ये आई हैं बहुत सारी पोजीशंस के लिए, लाइक टेक्निकल असिस्टेंट हो गया, ड्राफ्ट्समैन हो गया, पर्सनल असिस्टेंट और सिक्योरिटी सुपरवाइज़र, ऐसी बहुत सारी vacancy. सो आप खुद से जाके चेक कर सकते हैं जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हों। सेकंड चीज़ आती है एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी में आती हैं दो चीज़ें। फर्स्ट इज़ एज। एज में अगर आपकी एज है 18 से 30 इयर्स तो ये पोस्ट आपके लिए आई है। सेकंड चीज़ क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो अगर आप 10th पास हैं, 12th पास हैं, आईटीआई हैं, Diploma हैं, Graduate हैं, तो सबके लिए, इन सब के लिए अलग-अलग पोस्ट आई हुई हैं उसमें, तो आप चेक कर सकते हैं आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं क्वालिफिकेशन वाइज, राइट। थर्ड चीज़ जो कि अगेन इंपॉर्टेंट है वो है हमारा सिलेक्शन प्रोसीजर। तो सिलेक्शन प्रोसीजर में सिंपल सी बात है, आपका है रिटन एग्जाम और स्किल टेस्ट। सो इसलिए जल्दी से अप्लाई कर दें जिससे कि अपनी एग्जाम्स की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकें। फोर्थ चीज़ आती है सैलरी। सैलरी में है आपकी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिफरेंट डिफरेंट सैलरी। लाइक अगर आप ग्रुप बी में फॉल करते हैं तो आपकी ग्रेड पे और सैलरी कुछ और होगी, ग्रुप सी में फॉल करते हैं तो ग्रेड पे और सैलरी कुछ और होगी। सो ये भी आपको पर्टिकुलर जिस vacancy के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस vacancy का पे स्केल चेक करना पड़ेगा Official notification में। और फिफ्थ बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है फोर्टीन अप्रैल से पहले अप्लाई करना है ऑनलाइन। एग्जाम डेट अभी नहीं आई है लेकिन होप सो बहुत जल्दी आ जाएगी, तो अप्लाई कर दीजिए और अपनी एग्जाम्स की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। All the very best, bye bye.